पेरिस ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाली शूटर मनुभाकर का भारत में जोरदार स्वागत हुआ राहूल गांधी ने मनुभाकर से मुलाकात की है राहूल गांधी से मुलाकात करने की तस्वीर सोशल मीडिया पर अब वाइरल हो रही है राहूल गांदी ने इस वीडियो में देख सकते हैं आप मनु भाकर को अपने घर पर बुलाया और मुलाकात की लोकसभामे नेता प्रतिपक्ष राहूल गांदी से मुलाकात की तस्वीर अब सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है राहूल गांदी ने इस दोरान बुके भी भेट किया मनु भाकर को और मुमीठा भी करवाया इस दोरान मनु भाकर के साथ उनके कोच जस्पाल राणा और परिबार के सदत से मौझूद थे अब राहुल गांधी के साथ मनु भाकर की तस्वीर तो सोशल मीडिया पर चर्चा का विशाय है लेकिन एक तस्वीर और राहुल गांधी की चर्चा का विशाय बन गई है जी हाँ इस तस्वीर को देखिए राहूल गांधी के साथ इस तस्वीर में जो शक्स खड़े हैं वो कोई और नहीं बलकी मनु भाकर के कोच है जी हाँ यानि की राहूल गांधी के बचपन के दोस जस्पाल राणा जो की मनु भाकर के कोच है यानि मनुभाकर के कोज अस्पाल राणा शूटिंग में एक बहुत बड़ा नाम है और राहूल गांदी ने शूटिंग ये गेम में ही गोल्ड मेडल भी जीता क्या है ये पूरा मामला इस रिपोर्ट में ये तस्वीर दोनों की जवानी के दिनों की है बदाने कि कोज अस्पाल राणा का नाम शूटिंग के दिगजों में शुमार है वैसे तो 54 साल के उमर में राहूल गांदी की फिट्नेस की भी कई जगा तारीफ होती है और लोग उने फिटनेस फ्रीक भी कहते है दरसल राहूल गांधी का सोशल मीडिया पर एक और फोटो वाइरल हुआ जिसमें राहूल को मेडल देते हुए दिखाय जा रहा है जी हाँ, इसमें राहूल गांधी मेडल देते हुए नजर आए मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक राहूल गांधी ने 26 दिसमबर 1986 से 5 जनवरी 1989 तक दिल्ली मायोजित 32 नैशनल शूटिंग चैंपियंशिप में हिस्सा लिया था बताया गया कि उन्होंने इस दौरान 25 मीटर एयर पिस्टल में पहला स्थान प्राप्त किया था जिसका एक सर्टिफिकेट भी वाइरल है आपको बताते ही जस्पाल राना मनुभाकर के कोच है मनुभाकर के कोच जस्पाल राना शूटिंग की दुनिया में एक बड़ा नाम है 1990 के दशक में राना का शूटिंग में डंका बचता था उन्होंने हिरोशिमा ऐशिन गेम्स में गोल्ड मेडल अपने नाम किया और महज़ा 16 साल के उम्र में अरजिन पुरसकार जीता 1994 में कॉलंबिया में कॉमन विल्ड गेम्स में चार गोल्ड मेडल पर भी उन्होंने अपना कब्जा जमाया था नमस्कार मैं हूँ मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूले ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए योस 24